N C E R T exercise problem को सोल्व करेंगे बच्चों। चैप्टर का नाम है Electrochemistry और न्यूमेरिकल जो है थ्री पॉइंट वन फोर है ना। उससे पहले जो भी है ऑलरेडी बना दिए हैं, आप देखिए। How much F E two O three, यही क्वेश्चन है बच्चों। How much electricity required in coulomb, coulomb में इलेक्ट्रिसिटी पूछ रहा है। For the oxidation of one mole of H two O to O two. दूसरा है one mole of F E O two F E O three. बहुत आसान है बच्चों, सिर्फ ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट कहता है एच टू ओ का ऑक्सीडेशन हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या बनेगा, H two plus half O two, है ना। इसके बाद कहता है ऑक्सीजन जो है दो इलेक्ट्रॉन को गेन किया। अब जब दो इलेक्ट्रॉन को गेन किया तो इस ऑक्सीजन को जब लॉस करेगा O two half O two हो गया प्लस टू इलेक्ट्रॉन, यानी एक मोल में दो इलेक्ट्रॉन को लॉस किया, यानी कितना हो गया टू फैराडे। और एक फैराडे बराबर होता है बच्चों nine six five double zero coulomb, है ना। तो मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, वो आंसर हो जाएगा। दूसरा F E O F E two O three, अब इसका क्या हुआ, ऑक्सीडेशन हुआ, हाफ ओ टू करेंगे, इसको बैलेंस कर देंगे, है ना। यानी एफ ई पर प्लस टू है और एक इलेक्ट्रॉन को ये लॉस किया है, यानी F E plus one electron को लॉस किया है, यानी वन इलेक्ट्रॉन को लॉस किया तो वन फैराडे हो जाएगा, और वन फैराडे बराबर होता है nine six five double zero coulomb हो गया। यही आपका आंसर हो गया। कितना आसान है, और इससे भी ज़्यादा आसान है question number three point one five. तो लिखा जाए बच्चों कैथोड। क्वेश्चन है, सिर्फ फॉर्मूला पर अप्लाई करना है बच्चों। करा a solution of nickel nitrate is electrolysed between platinum electrode using a current of five ampere, five ampere current है for twenty minute. What mass of nickel is deposited at the cathode. यानी फैराडे के फर्स्ट लॉ के अनुसार जो फॉर्मूला आया था बच्चों क्या था, W बराबर जेड सी टी, यही था। जेड जो है इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट है, दूसरा फॉर्मूला बनाएंगे, W बराबर A C T by N F, यही हो गया। फॉर्मूला में बैठाइए। एटॉमिक वेट निकेल कह रहा है, निकेल का एटॉमिक वेट होता है fifty point fifty eight point seven. Current जो है बच्चों दिया हुआ है, साफ दिखाई दे रहा है फाइव एम्पियर। टाइम दिया हुआ है ट्वेंटी मिनट, सेकेंड में बदलेंगे, साठ से मल्टीप्लाई करेंगे। वैलेंसी है ना, वैलेंसी यहाँ जो है बच्चों क्लियर एकदम है, दो होता है। अब उन्हें Faraday nine six five double zero, यानी कैलकुलेशन करेंगे one point eight two gram, यही हो गया बच्चों आंसर। इसको नोट किया जाए बच्चों। अब जो है बच्चों question number three point one six, question number three point deposited. बहुत आसान क्वेश्चन है बच्चों, सिर्फ दो बार पढ़िए। ये सेकेंड लॉ ऑफ फैराडे से रिलेटेड है और फर्स्ट लॉ से भी इसमें बनेगा, है ना, दोनों लॉ अप्लाई करना होगा। कहता है the electrolytic cell A B C containing solution of zinc sulphate, silver nitrate, copper sulphate. तीन सेल है और तीनों में अलग अलग सॉल्यूशन है। Are connected in series, तीनों को सीरीज में कनेक्ट कर दिया गया। उसके बाद कह रहा है स्टीडी ऑफ करंट इतना वन पॉइंट फाइव एम्पियर को पास करवाया गया। पास करवाने के बाद एक सेल में जो सिल्वर है वो डिपॉजिट हो रहा है one point four five gram of Ag, है ना। उसके बाद कह रहा how long did the current flow, पहले तो आपको टाइम पूछ रहा है, तो फर्स्ट लॉ से निकालेंगे, W बराबर A C T by N F, इससे जो है आपका टाइम निकलेगा। W दिया हुआ है one point four five, A atomic weight एक सौ आठ होता है, करंट वन पॉइंट फाइव दिया हुआ है, वन पॉइंट फाइव एम्पियर है ना, और टी आपसे पूछ रहा है। एन से वैलेंसी वन होता है और फैराडे एक फैराडे बराबर nine six five double zero coulomb होता है। टी अगर निकालेंगे बच्चों one point four five into nine six five double zero divided by one zero eight into one point five है ना। ये जो है बच्चों आपका सेकेंड में निकलेगा, मिनट में बदलने के लिए फिर साठ से डिवाइड कर दीजिएगा, यानी ये हो जाएगा फोर्टीन पॉइंट फोर मिनट। गुना भाग करके देख लीजिएगा, आंसर में हो सकता है उन्नीस बीस हो।
चलिए अब ये तीन एटम, तीन मेटल है, एक सिल्वर है, जिंक है, कॉपर है। सिल्वर का एटॉमिक वेट दिया हुआ है, जिंक का और कॉपर का पूछ रहा है, है ना। हम लोग पढ़े थे W one by E one equal to W two by E two equal to W three by E three, पढ़े थे कि नहीं, है ना। अब बच्चों दो दो कर करके लेते हैं, यानी W one by E one बराबर W two by E two. W one मान लिया सिल्वर नाइट्रेट के लिए है, सिल्वर का है वन पॉइंट कितना वेट दिया हुआ फोर फाइव, और इसका इक्विवेलेंट वेट एक सौ आठ होगा, is equal to W two जो है जिंक जिंक सल्फेट के लिए दिया हुआ है, तो डब्ल्यू टू यहाँ से निकालेंगे, और ई टू जिंक का एटॉमिक वेट होता है sixty five four point something, यानी और वैलेंसी दो, यानी thirty two point five. W two यहाँ से निकल जाएगा zero point four three gram. चलिए दूसरा आंसर हो गया। तीसरा आंसर के लिए फिर करेंगे W one by E one, E one यहाँ कर देते हैं W three by E three, क्योंकि तीनों तो बराबर है, वन पॉइंट फोर फाइव और इसका जो है एक सौ आठ है, डब्ल्यू थ्री निकाल लीजिए, ई थ्री कॉपर का एटॉमिक वेट तिरसठ पॉइंट फाइव होता है, इक्विवेलेंट वेट वैलेंसी दो है, इक्विवेलेंट वेट हो जाएगा thirty one point seven five, देख लीजिएगा डब्ल्यू थ्री आ जाएगा आपका जीरो पॉइंट फोर टू ग्राम। कितना आसान है बच्चों, सिर्फ रेगुलर क्लास करते रहिए। इसी के साथ बच्चों धन्यवाद।